इन दर रॉबस्ट रिवीजन सीरीज आज हम लोग शुरू करने वाले हैं चैप्टर दर लिविंग वर्ल्ड को काफी सारे ऐसे चैप्टर होंगे जिनको पढ़ने में आपको बहुत आसानी होगी अगर लिविंग वर्ल्ड चैप्टर फे आपकी अच्छी खासी कमांड है त तो यहां पर अगर कोई एनिमल है तो उसको कैसे पता लगा भाई अपना ब्रीडिंग का मौसम आ गया अब मैं कोई चीज कल को ढूंड दूं भाई यह कौकरोज मैंने ढूंडा तो इसका नाम मैं रख रहा हूं क्या पैरी प्लेनेटा विपू ना और आगे मैंने लिख द समझने वाली बात हमने समझ ली याद हमको सिर्फ यही करना था यानिकि यहें चार है मीश बात और ये there और ही उबनाएग नोपकी इंकल्buster the हरे पॉइंट्स पे और यलो पॉइंट्स पे आपका स्पेसिफिक ध्यान हो बहुत साइंटिफिकली बनाए गए नूट्स हैं ना हवाबाजी नहीं है टाइम पास नहीं है बहुत अच्छे तरीके से बनाए गए है जिसे आप इंपॉर्टेंट वर्ट्स पे जंप कर सके इस बहुत चोटा है लेकिन एक्च्वल में इस चेप्टर के अंदर जो भी चीज़े आप लोग पढ़ेंगे यू कैंड डैरेक्टली हैव दियर प्रैक्टिकल इंप्लिकेशन यानि कि इस चेप्टर में पढ़े हुई बातों को आप किसी भी यूनिट में अप्लाए कर सकते ह हैं काफी सारे ऐसे चेप्टर होंगे जिनको पढ़ने में आपको बहुत आसानी होगी अगर लिविंग वर्ल्ड चेप्टर पे आपकी अच्छी खासी कमांड है तो इसलिए हम लोग एकदम जनरल लेवल से एकदम बेसिक लेवल से हर बार की तरह एकदम जीरो लेवल से अ उसको आपको पढ़ने की कोई जरुवत नहीं है लेकिन नई NCRT में एक और टॉपिक हटा दिया गया है जो कि इस चेप्टर का इनिशल टॉपिक था जिसे हम कहते हैं वर्ट इस लिविंग तो वो टॉपिक आपको पढ़ना है क्योंकि वो NCRT से तो हटा दिया गया है लेक तक हमारे पास कोई clarity को इंडिकेशन नहीं है कि इस topic को हटाया जा रहा है syllabus से या फिर रखा जा रहा है तो हम पढ़ेंगे हम सेफ साइड पे चलेंगे तो एक एक चीज आपको बहुत clarity से समझ में आईगी because आपके पास है मेरे हस्त लिकित नोट्स जिनका आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं और पिछली वीडियो की तरह कई स्टूडेंट्स ने मेरे को अपने नोट्स भेजे कि सर हमने आपके नोट्स जो है इनको बजने पे लगाई है और आपके पास मेरे नोट्स हैं ही चाय पानी पीते हुए जब भी आपको पांच-दस मिनट का वक्त मिले आप एक पूरे के पूरे चैप्टर को consolidate कर सकते हैं समझ सकते हैं कर सकते हैं recapitulate कर सकते हैं and that is the best part so let's start this chapter और जब भी हम किसी चैप्टर की शुरुआत करते हैं हम हमेशा चैप्टर के नाम में घुश जाते हैं और इस चैप्टर का नाम है the living world यानि यहां पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं living organisms की जो की इस world के अंदर present है यानि अगर मुझे इ इस चैप्टर को बायो डाइवर्सिटी नाम दे सकता हूं living का मतब होता है जिन्दा और जिन्दा का मतब होता है बायो वर्ल्ड इस धर्ती पे जितने भी living organisms पाए जा रहे हैं उनकी study को living world कहा जाता है तो जितने भी organisms हैं यह सारे एक जैसे तो है नहीं अलग-अलग अलग-अलग टाइप के इनिमल्स हैं अलग-अलग टाइप के बेक्टीरिया हैं तो जाहिर सी बात है आपके biological organisms में बहुत जादा डाइवर्सिटी है अलग-अलग living organisms different type के होते हैं भिन भिन प्रकार के होते हैं इन में variations देखने को मिलती हैं तो जाहिर सी बात है इस chapter को आप scientist का introduction दिया हुआ है जिनका नाम है sir Ernest Mayor इनकी बात कर लेते हैं Ernest Mayor सहाब जो है 100 number इनके लिए बहुत important था क्योंकि पहली बात तो ये 100 साल तक जिन्दा रहे 1904 में sir का जन्म हुआ था और 2004 में इनका दिहान्त हुआ यानि 100 साल की उम्र को इन्होंने cross किया और दूसरा दुनि evolution पर इतना खतरना काम किया था कि इनको evolution के भगवान Darwin सहाब से compare किया जाता था और इन्हें कहा जाता था Darwin of 20th century क्योंकि इनका जन्म सन 1904 में हुआ था तो इनका main जो काम था वो 1900 से 2000 के बीच में था यानि 20th century में था इनको Darwin of 20th century कहा गया और इनके सम्मान में sir को top three prizes भी मिले in the field of biology यानि इनके सरपेक ताज था इनके उपर biology का ताज था तीन सबसे ज़्यादा prestigious awards इनको मिले हुए थे international prize for biology, craft food prize and balsan prize यानि कहा जाता था कि इनके पास triple crown of biology है तीन सबसे prominent awards है सौ साल तक ये जिये थे, top 100 scientist की जब भी list बनेगी उनमें इनका नाम शुमार होगा और Darwin सहब से इनका direct comparison किया जा रहा था सबसे important बात जो इन्होंने कही वो थी about biological concept of species, biological concept of species क्या है जब भी species की definition पूछी जाती है किसी scientist से तो वो अपने अपने तरीके से species की definition बताते है यहाँ पर Ernest Mayer सहब ने भी अपनी एक definition बताई, species के लिए अपनी एक बात बताई जिसको biological concept कहा जाता है क्या कहा इन्होंने? इन्होंने कहा कि एक species के जो members हैं यही आपस में breed कर सकते हैं, यही आपस में sexual intercourse कर सकते हैं और fertile बच्चे पैदा कर सकते हैं अगर दो अलग-अलग species के individuals mate करने की कोशिश करेंगे तो बच्चा शायद पैदा हो जाए, just because of the similarity लेकिन वो बच्चा fertile नहीं होगा, sterile हो जाएगा for example, अगर एक human female है और एक human male है, यह अगर breed करते हैं तो क्या fertile human बच्चा पैदा हो जाता है, बिल्कुल हो जाता है, तो आप यहाँ प्रूव कर सकते हैं कि इनका बच्चा fertile है, यानि male और female जिन्होंने आपस में intercourse किया था, यह same species के हैं अगर एक male donkey है और एक female horse है, यानि male donkey यानि इसे jack कहा जाता है, और female horse इसे mare कहा जाता है, जब jack और mare आपस में intercourse करते हैं, तो क्या पैदा होता है, खच्चर पैदा होता है, मियूल पैदा होता है, और वो मियूल आगे अपने खुद के बच्चे पैदा नहीं कर सकता, यानि अगर यह sterile है, एक भी मियूल अगर दुनिया का अपने खुद के बच्चे पैदा नहीं कर पा रहा है, तो आपको पता लग गया कि इनके माता-पिता ने biological concept of species को disobey किया ह है, biological concept of species की बात नहीं मानी है, इसलिए इनका बच्चा क्या हो गया है, sterile हो गया है, for example आपका lion है male और tigress है female, तो इनका जब बच्चा होगा तो इसे क्या बोलेंगे, liger, lion से lie word आया, और tiger है ना, इसे ger word आया, end में, यानि कि female को हम लोग थोड़ा सा बाद में लिखते है, according to nomenclature script, तो liger जो है, ये भी आपका क्या होता है, sterile होता है, तो ultimately, there are a lot of things which you need to understand, उसमें से सबसे जरूरी है, आपकी biological concept of species, की दो individual जब same species के हैं, ये जब mate करेंगे, तभी इनका बच्चा पैदा होगा और वो sterile होगा, और वो fertile होगा, sorry है ना, अगर sterile बच्चा है, इसक is very diverse, मैंने आपको बताया, biodiversity, diverse, different, variation, बहुत सारे अलग अलग किस्म के organisms अर्थ पे पाए जाते हैं, और ये extraordinary habitat में भी रहते हैं, बदब जहां पर आपको लगता है कि जीवन संभव है, वहाँ पर तो लोग रह ही रहे हैं, जैसे रेकिस्तान में जो है, लोग नहीं रहते बह thermal springs आपका geezer से भी जादा temperature का water जहां पर पाए जाता है, वहाँ पर भी रह रह रहे होते हैं, इन्हें क्या कहा जाता है, extremophiles कहा जाता है, extremo यानि extreme conditions, harsh conditions और file यानि loving यानि पसंद करना, ऐसे individuals जो की extreme conditions को पसंद करते हैं, उन्हें extremophiles कहा जाता है, जिसका सबसे common example है, खत्र अधी के आसपास जिंदगी मिलेगी ही, लेकिन मेरे दोस्त, ऐसे इलाके जहां आपको लगता है कि जीवन संभव ही नहीं है, वहाँ पर भी आपको जीवन देखने को मिल सकता है, आर्की बैक्टिरिया वहाँ पर भी पाए जा सकते हैं, और ये जो और गैनिसम्स हैं, यह आपस में अलग-अलग तरीके की रिलेशन्शिप्स भी शो करते हैं, इन्हें हम कहते हैं, इकलोजिकल कॉनफ्लिक्ट एंड कॉपरेशन, सर कॉपरेशन क्या होता है, आपको पता है, कॉपरेट करना मतलब सहीयोग करना, एक दूसरे की मदद करना, समझ लीजे आपके पड पोरी सी हेल्प कर दी, that is कॉपरेशन, यानि अलग-अलग ऑर्गैनिजम्स एक दूसरे का सहारा भी बन सकते हैं, एक दूसरे की मदद भी कर सकते हैं, that is कॉपरेशन, एंड कॉनफ्लिक्ट यानि अर्जन वेल्ली का युद्ध भी हो सकता है, यहां पर, कॉनफ्लिक्ट मतल करते हैं, so this nature is so diverse, कि यहां पर अलग-अलग प्रकार की relationships हमें देखने को मिलती है, तो यहां पर अलग-अलग features होते हैं, एक living organism के, और यह बात NCRT में नहीं है, but this is very very important from examinations point of view, क्योंकि यहां से PYQs पूछे जाते हैं, आराम से देखेगा, कोछ features जो है living organism के, इन्हें कहा ज character district feature, character district feature, character district feature क्या होता है, नाम को ही तोड़ लिजे, initial alphabet देखिए, यहां पर क्या लिखा हुआ है, character, character मतलब आप एक particular living organism के किसी character के बारे में चर्चा कर रहे हैं, क्या वो चल सकता है, अगर चल सकता है, तो यह उसका character है, क्या वो खा सकता है, क्या वो खाना पचा सकता है, क्या वो सांस ले सकता है, क्या वो reproduce कर सकता है, क्या वो अपनी उंगली हिला सकता है, क्या वो फैंट चला सकता है, क्या वो बात कर सकता है, यह सारी चीजे हमारे characters हैं, हम यह सब कर पा रहे हैं, तो characters तो आपको हर living organism में ही देखने को मिलेंगे, तो characteristic features are found in different organisms, किसी ना किसी living organism में कोई ना कोई character तो मिलेगा ही, तो यह जो characteristic feature है, यह सब organisms में देखने को मिलते हैं, लेकिन जो defining feature है, नाम क्या है? defining feature, यानि यह define करने चाहिए living organism को, यानि ऐसे feature जो 100% living organisms में पाए जाते हो, कोई exception नहीं, दुनिया में कोई भी अगर living organism है, तो उसमें character ही मिलेगा, और किसी भी non living चीज में ना पाए जाते हो, not present in any non living thing, दुनिया के सारे living organism में यह character मिलता ही मिलता हो, और किसी non living चीज में ना मिलता हो, तो इसको क्या बोलेंगे? defining बोलेंगे, एकदम specific चीजे हैं, यह हमारी चीजे है, living organism के लिए ही यह features बनाए गए है, for example, असान definition अगर मैं बताऊं growth की तो वो क्या है? बड़ा होना, आप क्या non living चीजे बड़ी नहीं होती? अगर आप पहार देखें, तो पहार क्या बड़ा नहीं होता? पहार कैसे बनते हैं? धरती के नीचे जो plates हैं, इनके टक्राने से अलग-अलग आकृतिया बनती है, अगर एक पहार है उसके ऊपर बर्ब गिरेगी, तो भी तो उसका size बढ़ा, तो non living चीजों का भी तो size बढ़ सकता है, वो भी तो grow कर रही है, तो growth जो है, ये तो non living चीजों में भी देखने को मिल सकती है, तो ये defining feature तो नहीं है, ये defining feature तो नहीं है, हाँ, कई organisms में growth होती है, तो एक characteristic feature तो है जो कि सारे ही होंगे, for example आपका reproduction, reproduction जो है ये तो आपका कई organisms में पाए जाता है, तो characteristic feature तो है, क्या ये defining feature है, defining feature नहीं है, क्यों, मैंने आपको अभी बताया कि अगर एक male गधा और एक female गोडी इनके बीच में अगर intercourse होगा, jack और male के बीच में अगर intercourse होगा, तो इनका बच्चा पैदा होगा, खचर, जो कि है sterile, यानि वो reproduce नहीं कर सकता, मैंने आपको बोला, defining feature वो feature है, जो 100% living organism में पाए जाएं, या 100% living organism में reproduction हो रहा है, नहीं, wicked owner film देखी होगी आपने, कई सारे ऐसे humans भी होते हैं, जो कि infertile होते हैं, जो कि sterile होते हैं, किसी-कि disorder की वज़े से, not because of the biological concept of species, कई सारे disorders की वज़े से, आपके जो male और female है, इन में भी sterility आ सकती है, तो वो भी reproduce नहीं कर सकते, लेकिन वो living organism तो हैं ही, तो reproduction जो है, it is not shown by 100% of the living organisms, इसलिए ये भी defining नहीं है, characteristics तो सारे ही होंगे, cell organization, अब हम cell की definition ही क्या बोलते हैं, सबसे common cell की definition, जिसे भूल जाना जाना मुम्किन है ही नहीं, cell की definition है, it is the structural and functional unit of life, यानि life अगर चाहिए, जिंदगी अगर चाहिए, तो cell तो होना चाहिए, दुनिया में ऐसा कोई living organism नहीं है, जिसमें cell ना होता हो, तो एक characteristic तो होगा ही हो दुनिया के हर living organism में cell होगा, और किसी भी non living चीज में cell नहीं होगा, तो cellular organization is a defining feature, अगला देखे, metabolism, metabolism यानि आपके body में होने वाले reaction, तो cell जो है, इसके अंदर cytoplasm पाये जाता है, which is the main arena of cellular activities, मैंने आपको lecture number one में बताये था, तो जब आप cell की बात करते हैं, तो आप उसके अंदर होने वाले reactions की भी बात कर रहे होते हैं, dead cell का कोई वजूद नहीं है, अगर cell जिन्दा है, तो वो metabolic reactions की वज़े से जिन्दा है, तो अगर cell एक defining feature है, तो metabolism भी एक defining feature होगा, इसके बिना काम नहीं चलेगा, तो एक characteristic तो होगा ही होगा, defining भी होगा, self consciousness, self consciousness, self consciousness मतलब self awareness, यह जो property है, यह octopus की कुछ pieces में देखने को मिलती है, और humans में देखने को मिलती है, तो यह दुनिया के हर organism में नहीं है, तो it is not a defining feature, लेकिन consciousness, अपने आसपास के environment को sense करना, कि environment में क्या changes आ रहे हैं, और उस हिसाब से respond करना, खत्रों से बचने की कोशिश करना, यह हर कोई करता है, एक bacteria जो हमें बहुत simple दिखाई देता है, एक unicellular organism है, वो भी virus से बचने की कोशिश करता है, वो भी अपनी wall को non-permeable बनाने की कोशिश करता है, कि virus की entry को रोक लिया जाए, वो अलग बात है कि virus कुछ ना कुछ करके घुसी जाएगा, लेकिन उस bacteria को idea लग जाता है कि हा लेके दुनिया के सबसे complex eukaryotes तग consciousness दिखाते हैं, यह अपने आसपास के environment को sense कर सकते हैं और उसी हिसाब से respond भी कर सकते हैं, तो consciousness, metabolism and cellular organization यह defining feature है, और growth, reproduction and self-consciousness यह defining feature नहीं है, यह सिर्फ characteristic feature है, यह सारी बाते हमने बढ़िया तरीके से देखी, सारी बाते आपको मैंने यहा करना चाहिए कि हम क्या-क्या बाते कर रहे हैं, बट still मैं आपको एक और बार समझा देता हूं सारी के सारी चीजे one by one, सबसे पहले चर्चा करते हैं growth की, तो growth जो है यह दो तरीके से हो सकती है, इसके twin characters है, पहला अगर आपका वजन भढ़ रहा है, आपका mass भढ़ रहा है, है ना, और दूसरा increase in number of individuals अगर हो रहा है, तो भी आप grow किये, for example एक bacteria है, उसने division किया, तो कितने bacteria हो गए, दो bacteria हो गए, दो daughter bacteria ने बढ़े होका division किया, तो कितने bacteria हो गए, चार bacteria हो गए, तो क्या यह growth है, भाई number भढ़ रहा है, तो growth है, आप जब पैदा हुए थे, तो क्या किया है, मेरे भाई जब पैदा हुए थे, तब से तो mass बढ़ा ही है ना, तब से तो grow ही किये हो ना, right, so that's why increase in mass and increase in number of individuals are twin characteristics of growth, तो अगर आप किसी unicellular organism की बात करते हो, तो इसमे growth cell division और reproduction एक ही चीज़ है, इन्हें कहा जाता है inclusive events, कैसे, अगर एक cell है, लेट से, एक bacteria है, य तो क्या ये cell division है, एक bacteria ने दो daughter cells बना, ये cell division है, एक cell से दो cell बना cell division, ये जो bacteria है, parent bacteria इसने दो daughter bacteria बनाए, इस perspective से देखो, तो ये reproduction भी है, कि एक bacteria था, इसने binary fission से दो daughter bacteria बनाए, तो it is binary fission also, it is reproduction also, और number भढ़ रहा है मेरे भाई, इसका मतलब साहिर सी बात है, कि ये आपका growth भी तो है, तो growth reproduction और cell division तीनों सेम ही तो चीज हो गई, जब आप unicellular organism की बात करते है, multicellular में ऐसा नहीं है, they are exclusive events, अगर समय लीजे मैं cycle चला रहा हूं, और मैं cycle चलाते चलाते गटर में गिर गया, मेरी कोहनी पर चोट लग गई, सर पर चोट लग गई, तो सर और कोहनी अगर चोट लगी है, तो मेरे cells divide करना start कर देंगे, मेरी चोट को भरने की ने, लेकिन क्या उस टाइम पर मैं reproduce कर रहा हूं, क्या मेरी चोट के भरने का, क्या मेरे cells के divide करने का, और मेरे reproduction का कोई लिना देना है, नहीं सर, they are independent events, तो इन्हें कहा जाता है, mutually exclusive events, ये अलग- से होते हैं, अलग-अलग time पे होते हैं, लेकिन bacteria में अगर आप cell division करा रहे हो, reproduction करा रहे हो, growth करा रहे हो, साथ-साथ सारी चीज़े हो जाएंगी, एक ही चीज़ के तीन नाम है, तीन बाम एक काम यहाँ पर हो जाएगा, plant की एक special property है that it grows continuously, plant आपका हमेशा grow करता रहता है, त वो एक centimeter भढ़ रहा है एक साल में, तो आप उसको track नहीं कर पाओगे, सिर्फ देखके, और आप regular monitoring तो करना ही रहे कि एक पेड़ कितना भढ़ रहा है, तो चाहे वो एक centimeter ही बढ़े, दो centimeter ही बढ़े, लेकिन हर पेड निरंतर भढ़ता रहता है, अपने life span के दौरान हमेश system cells, जो कि shoot को बढ़ा करते रहते हैं, stem and branches को बढ़ा करते रहते हैं, तो plant में growth हमेशा continuously होती रहती है, लेकिन आपकी height, animals का size एक time के बाद बढ़ना बंद हो जाता है, हमारी body के कुछ ही cells अपने आपको replicate करते रहते हैं, divide करते रहते हैं, पूरी body एक time के बाद बढ़ना आपके पेट की जो lining है, stomach की lining, ये भी आपके पेट में मौझूद acid की वज़े से जल जाती है, excoriate हो जाती है, तो वहाँ पर भी नए-नए cells को बनना पड़ेगा, तो एक हफते में दो बार आपकी ये lining भी क्या हो जाती है, दो बारा से नई बन जाती है, आपको कहीं चोट लग गई, तो आपके नए-नए cells तयार होंगे, यानि आपकी body में अलग-अलग जगा पर cells बन रहे हैं, आपकी body में repair हो रहा है, लेकिन आपकी body जो है, वो further grow नहीं कर रही, एक time के बाद growth halt हो जाती है, up to a certain age, आपकी growth halt हो जाती है, non living चीज़े जो है, जैसे कि आपका पहा कर सकती है, इसे लिए इसको defining feature नहीं माना गया, correct, अगला देखे, reproduction, reproduction में reward का मतलब है, री का मतलब क्या होता है, again, reappear, वो reappear हुआ, मतलब दोबारा है ना, री का मतलब है, दोबारा, production का मतलब to produce, यानि बार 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 नए organisms बनाते रहना, which can be similar to yourself, यानि अगर human beings हैं, वो अगर reproduce करेंगे, तो बच्चा भी human being होगा, yes, so it is similar to their parent, and थोड़ा सा different भी होगा, अब मम्मी पापा से exactly तो शकल मिलती नहीं है, बच्चे की, variations आ रही है, क्योंकि मम्मी पापा के जो gametes हैं, यह fuse हुए है, तो दोनों के characters mix हुए हैं, त और example, fungus जो है, अगले lesson में, और detail में हम लोग fungus की discussion करेंगे, biological classification chapter में, तो यह बहुत सारे asexual sports बनाते हैं, और इन से आसानी से reproduce कर सकते हैं, जैसे कि apeleno spore है, आपका zoo spore है, konidio spore है, तो यह कई सारे asexual sports है, sexual sports भी बहुत सारे है, जैसे zygo spore है, u spore है, esco spore है, besidio spore है, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, यह आपका कौन बनाता है, fungus बनाता है, तो fungus spore कित्रू क्या कर सकता है, आपका reproduce कर सकता है, planaria या flatworm इसके बारे में आपने सुना होगा, यह true regeneration दिखाता है, यानि एक planaria कि अगर आपने तीन टुकडे कर दिये, तो तीनों टुकड से germinate हो जाए, and ultimately एक तरीके से पूरे के पूरे planaria को बना सके, तो यह flatworm में, यानि platy helmets में देखने को मिलता है, fungus, filamentous, algae, fungus भी filamentous होते हैं, जाधा तर, और algae, filamentous, जिनमें छोटे-छोटे fragment हैं, और protonema of moses, यह भी आपका क्या होता है, filamentous होता है, इसमें भी छोटे-छोटे fragment हो fragment होंगे, तो यह क्या शो करेंगे, fragmentation, इनका एक-एक fragment जो है, आपका नया fungus, या नया algae, या नया moss बना सकता है, bacteria और amoeba, unicellular है, unicellular होंगे, तो सीधा दो टुकडों में तूट जाएंगे, आपका binary fission शो करेंगे, और sterile worker bees, भाया, जो आपकी bees होती है, जो आपकी मक्या होती है, वहाँ पर males को कहा जाता है, drone और female दो प्रकार की होती है, ईक रानी मख्यी, और एक worker मक्यी, वरकर मक्यी, जो छत्ते की साफ सफाई करती है, और रानी की देखभाल करती है, और रानी मक्यी एकलोती ऐसी female मक्यी है, जो reproduce करती है, यानि बाकी जो worker bees हैं, इनके पास reproduction क आधिकार नहीं है यानि कि सिर्फ male reproduce करते हैं और females में रानी मख्य reproduce करती है mule यानि खचर जो आपका biological concept of species को disobe करने से बना था male donkey और female horse की meeting से बना था ये भी आपका infertile था और infertile human couples they do not reproduce अगर ये सारे reproduce नहीं कर रहे हैं यानि कि 100% living organisms reproduce नहीं कर सकते यानि reproduction भी एक defining feature नहीं कहा जा सकता तीसरी important चीज़ है metabolism metabolism मतब sum total of all chemical reactions occurring inside the body of an organism किसी भी organism की body में चाहे bacteria हो चाहे हमारी इतनी complex body हो हजारों chemicals हमारी body के अंदर present हैं वो एक दूसरे में convert हो रहे हैं in inter converting reactions को हम लोग metabolic reactions कहते हैं छोटे छोटे molecules मिलकर बड़े-बड़े molecules बना सकते हैं जिसे anabolism कहा जाता है और बड़े-बड़े molecules टूट करके cut करके आपके छोटे molecules बना सकते हैं काटा हो रहा है यहां पर आपका molecules का तो इसे catabolism कहा जाता है तो जितने भी metabolic reactions हैं यह दो ही प्रकार के होंगे या तो एनाबॉलिजम या कैटाबॉलिजम कैटाबॉलिजम मतलब ब्रेकडाउन करना चीजों को तोड़ना कैटा काटना और एनाबॉलिजम मतलब synthesize करना जब भी किसी चीज को तयार करोगे बांड बनाने पड़ेंगे तो energy देनी पड़ेगी तो इन्डो थर्मिक reaction लेकिन जब भी किसी चीज को काटोगे तो बांड में store जो energy है वो release होगी जब भी किसी गुल्लक को तोड़ोगे तो पैसा रिलीज हो जाएगा जो भी उस गुल्लक के अंदर था सिमिलरली जब बांड को तोड़ोगे तो energy करके सारे reactions होते हैं बहुत सारे रियक्षन से पाइरुएट बनता है इन सारे रियक्षन को आप test ट्यूब में भी करा सकते हो तो तो सेम वही reaction है जो आपकी body में हो रहा है glucose पाइरुएट ही बनेगा लेकिन यह जो reaction है लेकिन इस dance टूब को living organism ठोड़ी कहा that in vitro metabolic reaction जुन है जुसे यह लीक्षण आपकी body में होते हैं देओंzogen कंडिशन आपको प्रवाइड करनी है reaction हो जाएगा लेकिन it is not living organism इस test tube कब living organism थोड़ी कह दोगे इतनी complex थोड़ी हो गई कि सारे reaction खुद बखुद कर पाएगी तो मित में नहीं रहना है यह जो test tube है it is containing some reagents वो reaction same to same वैसा ही है जैसे आपकी body में होता है जैसे आपने test tube baby के बारे में सुना होगा कि male का gamit लिया female का gamit लिया और उसको fertilize करा दिया आपके test tube में body जैसी conditions दे करके तो उससे भी तो same ही बच्चा बनता है जो एक female के warm में बन रहा था तो it is the same reaction it is the same living reaction but it is not a living organism है न सस्टेन करने के लिए living organism का cell ही चाहिए होगा अगला जो topic है अब metabolism सब में पाए जाएगा right metabolism और cell सब में पाए जाएगा metabolism नहीं है तो cell भी किसी काम का नहीं है and it is sustained by metabolism तो दोनों के दोनों defining feature है इनके बिना living organism का कोई अस्तित्व नहीं है then let's talk about consciousness consciousness मतलब मैंने आपको बताय था कि यह सबसे जादा बाप feature इसको कहा जा सकता है अगर human के बहुत सारे feature है तो उनमें से सबसे complicated feature सबसे भयानक feature जो है वो है consciousness कि आप अपने आसपास की चीजों को environment में होने वाले changes को sense कर पा रहे हो और उसी हिसाब से आप react कर पा रहे हो respond कर पा रहे हो तो आपके आसपास कापी सारे stimulus है जैसे biological stimulus है है chemical stimulus है कोई chemical गिरिया physical stimulus है कोई radiation है कोई temperature है biological stimulus किसी फूल के ऊपर कौन बैठ गया है आपका कोई insect बैठ गया है तो these stimulus are getting proper response तो आप सबसे पहले आपने आसपास के इलाकों में होने वाले changes को sense करते हैं और फिर एक response देते हैं accordingly and यह सबसे ज़्यादा बढ़िया फीचर है living organism का इसलिए इसे कहा जाता है टेक्निकली complicated and most obvious feature यानि टेक्निकली complicated feature है बाफ फीचर इसको कहा जाता है कभी भी दो option आपको दिये जाए और कहा जाए कि भया एक को चुनो तो always go for consciousness बिना सोचे समझे sense या response की बात आपको question में पक्का कही हुई होगी जैसे एक plant है तो plant भी अपने stomata को बंद कर लेता है जब आज-पास pollutants होते है pollution जादा होता है pollutants को अंदर लेगा तो plant बिमार पड़ जाएगा similarly Venus fly trap है एक ऐसा plant है जो कि मख्यों को पकड़ करके खा जाता है अपनी phosphorus और nitrogen के requirement complete करने के लिए तो इसके उपर जैसे कोई मख्य बैठी तो osmotic changes हुए और यह flap जो है बंद हो गया यह trap जो है बंद हो गया और insect को मसल दिया Venus fly trap नाम के plant ने तो कीड़े खाने वाला plant है insectivorous plant है तो जाहिर सी बात है यह plant जो है यह भी तो sense कर रहा है कि हां मख्य बैठ गई है इसके उपर और फिर respond कर रहा है तो similarly humans भी respond करते हैं bacteria भी respond करता है जैसे मैंने बताया अपने cell wall और cell membrane को less permeable बना लेगा जब इसको पता होगा कि आसपास कोई virus present है या कोई antibiotic present है कोई ऐसी दवाई है जो बैक्तिरिया को मार सकती है तो वो कोशिश करेगा कि यह bacteria जो है कोशिश करेगा कि वो दवाई मेरे अंदर आये ही ना मैं रास्ते ही ब्लॉक कर दूँ हाँ बच पाए ना बच disease होती ही है because आपका immune system लड़ता है पर जीतेगा इस बात की कोई guarantee नहीं है depends upon the power of pathogen pathogen अगर बहुत powerful है तो आपकी बाड़ी को चक्मा दे सकता है आपकी बाड़ी के अंदर घुश लगता है कुछ गिड़ने की आवाज आई है चलो छोड़ो फोटो पिरियेड मतलब फोटो का मतलब light और पिरियेड का मतलब क्या है duration फूल में भी पिरियेड होते है ना तो duration time को कहा गया है फोटो पिरियेड मतलब sunlight की duration affect करती है reproduction को in seasonal breeders यानि कई ऐसे breeder होते हैं जो continuous breeder होते हैं वो पूरी साल reproduce कर सकते हैं जैसे human beings तो आप अपनी class में अगर बैठे हो तो हर महीने किसी बच्चे का बद्दे आ रहा होता है यानि कि अल्टिमेटली continuously breeding भी हुई है continuously हर महीने बच्चे भी पैदा हुए है तो हम लोग continuous breeders हैं लेकिन कौछ ऐसे animals या कौछ ऐसे plant होते हैं जो seasonal breeders होते हैं बाई गेहूं की फसल एक particular time पर ही होती है बाजरे की फसल एक particular time पर ही होती है अपने आपको बरो कर लेता है वो गड़ों में चुपा लेता है विकाज बहुत जादा गर्मी और बहुत जादा सर्दी वो सहन नहीं कर पाता यह बात आप structural organization चैप्टर में पढ़ेंगे तो जहां पर अगर कोई animal है तो उसको कैसे पता लगा भई अपना breeding का मौसम आ गया अगर continuously दिन की length छोटी हो रही है sunlight आपके continuously कम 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 आ रही है इसका मतब सर्दियां आ गई है तो सर्दी में ब्रीड करने वाला animal बहार आ जाएगा similarly अगर लगातार sunlight की duration भढ़ रही है भढ़ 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 रही है तो आपको पता लग जाएगा कि हाँ भया गर्मिया आ चुकी है एक आदे दिन जादा गर्मी पढ़ सकती है कई ऐसे प्लांट जिनको बहुत जादा sunlight की duration की आवशकता होती है उन्हें long day plant कहा जाता है जब बहुत जादा duration होगी sunlight की तभी इनमें flowering होगी तभी इनमें fool खिलेगा और fool is the reproductive organ तभी reproduction होगी अगर short day plant है कोई तो बहुत कम sunlight की duration में ही उसमें fool खिलेगा और तभी उसमें reproduction ह होगी और day neutral plant है तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता वो हर मौसम में fool खिला लेगा और वो continuously breed कर पाएगा तो seasonal breeder जो है यह light की duration से ही पता लगाते हैं कि इनका breeding का मौसम आया है या नहीं अब self consciousness मैंने आपको बताया था सिर्फ और सिर्फ humans में ही पाए जाता है तो self consciousness एक defining feature नहीं है क्योंकि सारे organisms में नहीं पाए जाता सिर्फ humans में और कुछ एक species of octopus में यह पाए जाता है पेशंट जो है आपके कॉमा में इनको एक special term दी जाती है called brain dead क्योंकि अगर कोई patient कॉमा में है तो वो जिन्दा तो है क्योंकि he can come back to life anytime तो वो जिन्दा तो है लेकिन उसकी self consciousness अब काम नहीं कर रही है he is not aware of himself तो इस पर्टिकुलर केस को हम brain dead केस कहते हैं यानि organism यहां पर जिन्दा है कोई पूछे living है या non living तो आपका patient in कॉमा is living जब तक उसको बाइलाजिकली डेड़ डिकलियर नहीं कर दिया जाता तब तक उसके life में वापस आने के chances हमेशा बने रहते हैं तो he is obviously living लेकिन उनकी self-consciousness काम नहीं कर रही है तो एक अलग से term दे दी है यहां पर called as brain dead अगली जो चीज है वो है कि दुनिया में जितने भी living phenomena होते हैं they are due to underlying interactions underlying interactions क्या होते हैं सर interactions मतलब interact करना एक दूसरे से mail जोल करना और underlying मतलब नीचे level पे तो नीचे level पे जब भी कोई interactions होंगे तो एक नई high level की चीज़ बनाएंगे यानि emerging चीज़ बनाएंगे emergence शो करेंगे यह क्या बात हुई सर अगर आपके cells हैं यह आपस में interact कर रहे हैं तो यह tissue बनाएंगे और tissue is going to be more powerful than these cells इन cells में कुछ ऐसी properties थी जो नहीं थी जो अब tissues के अंदर हैं फिर tissues interact करेंगे तो organs बनाएंगे और organs में कुछ ऐसी शमताय होंगी जो tissues में थी ही नहीं फिर organs interact करेंगे तो organ systems बनाएंगे organ systems में कुछ ऐसी चीज़े होंगी जो organs में नहीं थी यानि जब भी lower level पे interaction होती है तो higher level पे कोई ऐसी चीज़ बनती है which is more emergent which is more advanced और ऐसी चीज़े हमेशा होती रहती है living system के अंदर यानि आपके जो cells है वो basically tissues बनाएंगे तो tissue are more advanced as compared to cell, organs are more advanced as as compared to tissue, organ system is more advanced as compared to organ, organism is more advanced as compared to organ system, right तो ऐसे higher level पे आपकी emergence भरती रहती है, चीज़े एडवांस लेवल पे जाती रहती है, तो living organism के definition NCRT में क्या कही गई है, यह आप देख लीजे, living organisms are self replicating यानि आपने आपको replicate कर सकते हैं, अपने DNA को replicate कर सकते हैं, खुद reproduce कर सकते हैं, एकदम होते जाएंगे, time के साथ अपने अंदर variations लाते जाएंगे, self regulating अपने आपको regulate भी कर सकते हैं, हम पहले एक zygote थे, सिर्फ एक single cell थे, और उससे हमारी body इतनी complex बन गई, तो हमने अपने आपको regulate किया ना, हमारे zygote को exactly यह पता था, कि मेरे हाथ कहां से निकलेंगे, मेरे पै interact भी कर सकते हैं, हमारे organs भी आपस में interact कर सकते हैं, body के अंदर भी एक पूरा का पूरा interactive system है, और हम भी बहार के organism से interact कर सकते हैं, capable of responding to external stimulus, यानि बाप feature का नाम यहाँ पर आ गया, consciousness का नाम यहाँ पर आ गया, external stimulus के लिए हम लोग response दे सकते हैं, यानि हम लोग conscious भी होते हैं, बाते एकदम correct है, फिर NCRT में एक बात लिखी हुई है, कि all living organisms are connected to each other and they are sharing some similarities, दुनिया में जितने भी organism हैं, चाहे वो bacteria हो, चाहे वो आपका protozoan हो, चाहे वो plant हो, चाहे वो animal हो, चाहे वो blue green algae हो, सब के सब कहीना कहीं connected हैं, क्यों, जोकि सब के अंदर genetic material क्या है, DNA, और DNA, उसने हम सब को बनाया होगा, तो हम कहीं ना कहीं उस एक organism कहीं तो बच्चे हैं, तो चाहे हम bacteria से 1% ही similar क्यों ना हो, पर कुस्तो similarity होगी, जाहे हम plant से 30% ही similar क्यों ना हो, कुस्तो similarity होगी, जाहे हम बंदर से 95% similar ही क्यों ना हो, कुस्तो similarity होगी, तो जाहिर सी बात है, हम दु genetic material हमारा DNA उस organism के DNA से कितना परसेंट सिमिलर है तो आप अलग अलग bioinformatic tools के माध्यम से अपने DNA को किसी और organism के DNA से compare भी कर सकते हैं क्योंकि manually इसको compare करना impossible है आपका DNA इतना बड़ा है आपके DNA में एक Excel अगर आप अपना निकाल लें तो उसमें पता है कितना लंबा DNA है 2.2 meters लंबा DNA है दो मीटर से भी ज्यादा लंबा DNA है और nitrogenous basis यहां पर कितने हैं 3.3 into 10 raised to the power 9 3 billion तीन अरब तो जाइड सी बात है इनको count करना या compare करना is impossible तो अलग-अलग computational tools है computer में ऐसे software हैं जैसे आपको अपने DNA को चुहे के DNA से compare करना है तो आप अपना DNA का sequence चुहे के DNA का sequence डाल दीजे इस particular tool में आपको exactly बता देगा कि भाईया 81% similarity है तो हम दुनिया के हार organism से कुछ ना कुछ similarity तो शो करेंगे तो समझने वाली बाते हमने समझ ली याद हमको सिर्फ यही करना था यानि कि यह जो दो slides हमने लगाई है यह भी हमको लगाने की जरुरत नहीं है main जो SAR है main जो बात है वो आपकी यहीं पर already given है inculcated है और यह table आपको किसी किताब में मिलेगा नहीं because it is a freshly made table आप यहाँ पर देखे diversity diversity मतलब diverse different भिन भिन टाइप के भाती भाती के ओर्गैनिजम दुन्या में present है तो अगर आप अपने area of research को बढ़ाएंगे तो क्या number of living organisms बढ़ जाएंगे बिल्कुल बढ़ जाएंगे सर मैं अपने गाउ में अगर research कर रहा हूँ तो मेरे गाउ में मुझे 100 अलग-अलग तरीके के जीव जन्तु देखने को मिले मैं अगर area बढ़ा दूँगा मैं आसपास के 10 गाउ में research करूँगा तो हो सकता है मुझे 100 की जगा 500 अलग-अलग type के living organisms देखने को मिले बिल्कुल मिलेंगे मेरे गाउ में सब कुछ थोड़ी है मैं बाहर जाओंगा कुछ तो नया मिलेगा मुझे तो जब मैं area of research बढ़ाता हूँ तो मुझे number of organism जादा देखने को मिलते हैं और अगर मैं किसी नए area में जाता हूँ तो तो मुझे नए organism मिलेंगे ही लेकिन मैं अपने area में पुराने area में भी research करता हूँ तो भी मुझे नए organisms मिल सकते हैं समझ लीजे मैंने गाउ में research की और मुझे मिले वहाँ पर 100 species फिर म हूँ गलती होती है हो सकता है 120 species हो मैं 100 ही देख पाया हूँ तो 20 तो मुझे और नए मिल जाएंगी नए species मिलने के chances हैं और दुनिया में नए नए species बनती भी रहती हैं species होती भी रहती है तो चाहे आप किसी नए इलाके में जाएं चाहे आप किसी पुराने इलाके में जाएं आपको हमेशा नए नए species मिलती रहेंगी तो दुनिया में अभी तक हम कितनी अलग अलग ताइप की species को ढूंड चुके हैं 1.7 to 1.8 million अलग-अलग type की species को ढूंड चुके हैं यानि 17 से 18 लाख different type के organisms इस अर्थ पे रहते हैं जिसमें से आप मान के चलिए 1.2 million यानि 12 लाख type के तो सिर्फ और सिर्फ animals ही है और लग-बग 5 लाख अलग-अलग type के plants हैं जिस सबसे जादा diverse groups हैं दुनिया में सबसे जादा plants और animals ही पाए जाते हैं तो इतने सारे organisms को हम ढूंड चुके हैं अब इतने सारे organism हैं तो इनका नाम करण भी करना पड़ेगा दो individual का सेम नाम रख दिया तो सबसे हो जाएंगे कि किसके बारे में बात हो रही है तो यहां पर हर organism का नाम रखना पड़ेगा इस वेरी important कि हम biological नाम या scientific नाम रखें क्योंकि local नाम या वर्नेकुलर नाम जो है यह confusion got religion create करते है for example एक प्लांट होता है जिसको कहा जाता है अब हर्याना में उसको आक्रा कहा जाता है राजस्तान में उसको कहा जाता है और नढद पडेश में अध्य परदेश में अध्याक दिखा दो तो आंक दिखादेगा उसको समझ में नहीं आए और पिस नाम लो दुनिया में हर जगा काम चल जाएगा अब नीम आप बोलोगे भारत में तो चल जाएगा बाहर जाके ऑस्ट्रेलिया में जाके नीम बोलोगे नहीं पता लगेगा तो स्टेंडर्ड नाम लेना पड़ेगा अजय डिरेक्टा बोलना पड़ेगा तब जाके दुनिया को पता लएगा नीम की बात हो रही है तो देर आर सम नेम्स विच उट बी गिवन बायोजिकल नाम आपको देने चाहिए तो बायोजिकल नाम देने के लिए अलग-अलग एजेंसी बनाई हुई है जैसे बॉटनी के नाम देने के लिए यानि प्लांट के नाम देने आपने एक एजनसी सयवार की जिसने कुछ rules set कि एंद जो rules हम मानते हैं वो मानते हैं कैरूल सलने साथ के सबसे पहले इन्होंने अपने rules का पालन खुद किया सबसे आपना अपने पहले पहले कर दिया क्योंकि यह दुनिया को कहते थे कि आपके नाम में सिर्फ दो component होने चाहिए एक genus एक species लेकिन खुद के नाम में तीन component लेकर बैठे हुए थे तो as an ideal scientist इन्हों ने सबसे पहले खुद का नाम चेंज किया और अपना नाम कार्ड वान लिने से careless linear कर दिया राइट जहां पर देखिए एक नाम जो है उसके तो component होंगे पहला component होगा generic name या genus दूसरा होगा specific epithet या species और example हमारा scientific नाम क्या है homo sapiens तो homo क्या है हमारा genus है और sapiens क्या है हमारा बाद में आ रही है second नाम का हिस्सा है तो वो species है तो homo जो है आपके लेटिन भाषा से लिए जाएंगे क्योंकि लेटिन भाषा आप डेड हो चुकी है तो इसमें अगले 100 साल भी कोई बदलाव नहीं होगा ना कोई शब्द add होगा ना कोई शब्द delete होगा तो आज मैं कोई research paper अगर लिख रहा हूं आज मैं कोई नाम अगर दे रहा हूं किसी organism को तो 100 साल बाद भी उसका सेम ही मतलब रहेगा क्योंकि कुछ भाषाएं ऐसी हैं जो dynamic हैं जिन में सब्दों के pronunciation शब्दों के मतलब कोई नया word आ जाना कोई पुराना word delete हो जाना ये होता रहता है Latin is a dead language इसलिए scientist इसी language को use करते हैं क्योंकि इसमें changes होने के chances नहीं है तो Latin भाषा को indicate करने के लिए जब भी आप को scientific नाम लिखेंगे टाइप करेंगे उस नाम को computer पे तो आपका वो नाम जो है टेड़े अक्षरों में होगा मजनु भाई की तरह टेड़ा होगा वो अक्षर इटैली साइज रक्षर होगा ऐसे टेड़ा और अगर आप हाथ से नाम लिख रहे हैं तो आप उन्हें separately underline करेंगे जीनस को और species को to show their Latin origin for example यहां पर देखे मैंजिफेरा इंडिका यानि मैंगो का नाम मैंने हाथ से लिखा है तो जीनस को separately underline किया species को separately underline किया और end में आता है नाम ओथर का abbreviated format में तो linear का नाम लिन करके लिखा और रोमन में लिखा यानि नॉर्मल इंग्लिश में लिखा क्योंकि linear इस एन इंग्लिश वर्ड अब मैं कोई चीज कल को ढूंड दू भाई यह कौकरोज मैं ने ढूंडा तो इसका नाम मैं रख रहा हूं क्या पैरी प्लैनेटा विप थोड़ी करूंगा मेरा नाम कि जैसा है वैसा ही लिखूंगा तो मेरे नाम की जो spelling में दिया ऑगि डिया तो मैं इसका उथर हूं तो मैं ने रोमन में लिख दिया तो ना मैं इस नाम को रख सकता हूं कैन्वर्ट नाम कर करूंगा क्योंकि लेटिन शब्ध ही नहीं विपन तो एक हिंदी शब्ध है तो उसको मुझे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है ना अंडरलाइन ना इटैलिक्स अब दुनिया में 17 से 18 लाख आणि टैप के ओरगानिजम सोंगा तो इनको क्वेनियंट कैटेगरिज में इनको समझने के लिए अलग अलग met यानि अलग अलग के टेगरी में रखना पड़ेगा स्मेलर और गया उसमे यह सचरा में 3rd class में 4th class में 5th class में 6th class में there is a concrete classification आपने school के जितने बच्चे थे let's say 1200 बच्चे थे तो 100-100 बच्चों को 12 classes में divide कर दिया 100 बच्चे पहली class के हैं जो कि अभी nursery LKG UKG pass कर क्या है तो उनके लिए criteria है कि यह examination pass होना चाहिए फिर first pass करोगे तो second में जाओगे second pass करोगे third में जाओगे there is a criteria है ना तो on the basis of some characters easily observable characters आपने school के सारे बच्चों को अलग-अलग classes में अलग-अलग categories में divide कर दिया 12 classes या 12 categories में divide कर दिया similarly आप इन सारे living organisms को 17-18 अलग-अलग टाइप के जो इनको भी आपको categories में तोड़ना होगा इनको classify करना होगा तभी जाके तो आप इनकी पढ़ाई बढ़िया तरीके से कर पाएंगे तो इनको अलग-अलग टेक्सा में डाला जाता है टेक्सा मतब इस दा इसको टेक्सा में डाला गया इसको टेक्सोनामी कहा जाता है तो उसमें एक step आपका taxonomy भी आएगा तो conventional taxonomy के चार पिलर्स है तक्सवनामी नाम का यह जो तंबू है यह चार बंबूओं पर टिका हुआ है पहला characterization फिर identification फिर classification फिर nomenclature समझ लीजे मुझे यह cockroach जैसा दिखने वाला प्राणी जंगल में मिला और समझ लीजे एक नई species है आज तक इसकी discovery नहीं हुई है तो यहां पर यह मुझे जंगल में मिला अगर यह मुझे जंगल में मिला तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा इसको देख करके इसके character को note करने की कोशिश करूँगा करोगे सर इसे कहते है characterization कोई भी चीज आपको मिली जो की बहुत नई है तो आप क्या करोगे उसके characters ही तो note करोगे that is characterization यानि मैं देखूँगा कि हाँ यार इसमें antenna भी है इसमें compound eyes भी है इसमें आपका kaitin का इसमें 2 pair of wing भी है इसमें 3 pair of leg भी है तो मैंने characterization करी सारे characters note किये जब मैं character note करते जा रहा हूं तो क्या मैं इसको identify भी कर लूँगा character note करते करते ही मुझे पता लगा कि यार यह तो cockroach से बहुत सिमिलर है तो मैं इसको identify कर गया यार यह animal है यह आपका phylum आर्थ्रोपोडा का member हो सकता है class insect का member हो सकता है तो मैं क्या classify भी करता जा रहा हूं अगर मैंने identify कर लिया तो मैं classify भी तो करता जाओंगा ना classification is a multi step process पहले मुझे पता लग गया इसकी kingdom क्या है एनिमल है यह तो एनिमेलिया है फिर इसकी phylum क्या है आर्थ्रोपोडा है क्योंकि इसमें joint appendages है दो pair of wing है त्री pair of leg है joint है सारी की सारी चीज़ें तो मुझे पता लग जाएगा आर्थ्रोपोडा है फिर इसमें तीन pair of leg है काईटिन का exoskeletal है मुझे पता लग जाएगा इंसेक्ट है ऐसे करते करते मैं इसको classify कर दूँगा कर दूँगा और फिर नॉमन क्लेचर यानि इसका नाम करन कर दूँगा नाम रख दूँगा तो पैरी प्लेनेटा तक तो इसके सारे पैरी प्लेनेटा यहां पर त्यार हो गया है तो टैक्सोनामी का ही एक पार्ट क्लासिफिकेशन यानि टैक्सोनामी is a whole process उसी का एक पार्ट है आपका classification तो टैक्सोनामी में चार चीज़ आई सबसे पहले कोई भी चीज़ आपको मिली जंगल में तो आप उसके characters note करेंगे characters note करते करते आपको identify हो जाएगा कि वो क्या है उसको अलग अलग categories में place कर दिया category assign कर दिया और चौथा नाम रख दिया यानि characterization identification classification nomenclature in a particular sequence यह आपका periplaneta विपुनाना के लिए हमने किया और यह जितने भी categories है यह जितने भी groups है यह जितने भी taxa है न यह आपके different level आपके क्या करते हैं represent करते हैं for example kingdom भी एक taxa है पाइलम भी एक taxa है class भी एक taxa है family भी एक taxa है species भी एक taxa है सारी category ही तो है category का scientific नाम taxa है लेकिन kingdom सबसे higher level की taxa है order आपके बीच की taxa है species सब सबसे lower level की सबसे simple level की taxa है यानि हैं तो सारी category ही लेकिन different levels पर और example अगर मैं human की बात करूं तो मैं human में अगर बोलता हूं sapien तो sapien भी एक taxa है category है लेकिन species level की lower level की अगर मैं बोलता हूं primate तो primate हमारा order है तो थोड़ी higher level की taxa हो गई अगर मैं बोलता हूं animal तो animal हमारी kingdom है थोड़ी और higher level की taxa हो गई तो हैं तो सारी categories ही तो multiple categories आपको यहां पर देखनी होती है main आपकी साथ categories है जिने obligate categories कहा जाता है species genus family order class phylum kingdom यह साथ important categories है which are at different level species सबसे lowest kingdom सबसे highest तो यहां पर आपको देखने को मिलता है na species genus family order class phylum kingdom तो यह आपके अलग-अलग level पे है ना इन सभी को taxa बोला बट यह level अलग-अलग लेकर बैठी हुई है correct तो taxonomy जो थी conventional इसके चार पिलर्स थे characterization identification classification nomenclature इन्हें सिक्वेंस आपने पढ़ा देन modern taxonomy के कौन से पिलर्स हैं पांच पिलर्स हैं भाई सिंपल सी बात हैं यहां पर याद करने है alphabet एकदम sequence में a b c d e a का मतलब anatomy यानि अंदर का structure b for बाहर का structure यानि morphology c for cell का structure d for developmental process और e का मतलब ecological organization a b c d e यानि अंदर का structure बाहर का structure cell का structure development pattern and ecological information सारी की सारी आपको यहां पर देखने को मिली तो आपके modern taxonomy के आधार क्या हुए a b c d e and आपका standard conventional taxonomy के आधार हुए characterization identification classification and nomenclature यह आपको देखने को मिले right taxonomy में अगर आप add कर दे evolutionary relationships यानि phylogenetic relationships phylogenetic relationships मतलब भाई अगर आप में और मुझ में कुछ similarity है तो आपके और मेरे पूर्वज सेम रहे होंगे राइट यानि आपका और मेरा evolution सेम रहा होगा येस तभी आप में और मुझ में ज़्यादा similarities हैं यानि कि हम लोग evolutionarily connected है तो अगर आप taxonomy के चार pillars के साथ साथ evolution की भी study करते हैं phylogenetic relationships की या evolutionary relationships की भी study करते हैं तो एक बड़ी ब्रांच बन जाती है biology की जिसे कहते हैं systematics तो systematics क्या है systematics में systema का मतलब है systematic arrangement यानि चीजों को और बढ़िया तरीके से arrange करना क्योंकि आपने evolution को भी यहाँ पर consider कर लिया है इसी systematic शब्द से systema शब्द उठा करके careless linear सहाब ने अपनी किताब लिखी थी जिसका नाम था systema नैचुरी तो systema वर्ड बहुत popular है तो यहां पर पहली जो classification आई दुनिया की पहली classification यह किस बेसिस पर की गई on the basis of uses of organisms अगर कोई organism आपकी ट्रांसपोर्ट में help कर रहा है जैसे घोड़ा जैसे बैल तो बैल गाड़ी घोड़ा गाड़ी राइट तो वो ट्रांसपोर्ट में help कर रहे हैं तो transport के category बना दी कोई organism आपको food दे रहा है जैसे पल्स है यानि आपकी डाले है सबजी है चिकन है राइट अलग अलग चीज़ें जो आपका खा सकते हैं उसे क्लासिटी दे रहा है कॉन कपड़ा दे रहा है कॉन मकान दे रहा है कॉन ट्रांसपोर्ट दे रहा है कॉन सिक्यारिटी दे रहा है जैसे कि डॉक्स तो पहला जो आपका इसको एक बंदा है जिसका नाम है फैम वो लेक्टर देने जा रहा है तो इसको पोडियम चाहिए लेक्टर स्टेंड चाहिए तो कीप पोडियम क्लीन इस पोडियम को क्लीन रखो और वरना फैम गेट सिक भाइं विमार हो जाएगा कंटेमिनेशन नहीं रखनी है पोडियम पे कीप पोडियम क्लीन कीप मतलब किंग्डम पोडियम यानि P और D का साउंड आ रहा है P का मतलब फाइलम और D का मतलब डिवीजन तो यहीं पर सेम लेवल पे फाइलम शब्द इस्तमाल के आजाता है एनिमल्स के लिए और दिवीजन प्लांट्स के लिए फाइल प्लांट्स के लिए याद कर सकते हैं लोर तो हाइज भी आप याद कर सकते हैं होते हैं that is completely fine तो इस पर थोड़ा सा बाद में आएंगे पहले कुछ समझा देता हूं taxonomical hierarchy क्या होती है taxonomic मतलब taxa categories hierarchy मतलब arrangement जैसे a to z आप alphabet परते हैं तो वह hierarchy है एक arrangement है alphabet की a से z की तरफ first to last alphabet की तरफ आप z से a पर भी आ सकते है तो आपको mention करना होता है कि आप किस दिशा में जा रहे हैं तो यह भी hierarchy है लेकिन species to kingdom यानि lower to higher category की तरफ इंग्डम तो species also hierarchy पर higher to lower taxa की तरफ हम जा रहे हैं तो यहां पर keep podium clean और fam get sick वही बात हो जाएगी आपका kingdom फाइलम पोडियम पी और डी का sound आ गया clean और fam get sick यह आपकी पूरी की पूरी क्या हो जाएगी hierarchy हो जाएगी अब species की definition क्या है पीसिस में ऐसे organism होते हैं जो कि fundamental similarity शेयर करते हैं fundamental मतब जनरल लेवल पे आपके भी दो हाथ है मेरे भी दो हाथ है आपके भी दो पैर है मेरे भी दो पैर है आपकी बॉड़ी में और जहां जहां प्रेजन्ट है मेरी बॉड़ी में भी वही वहीं प्रेजन्ट है आपके अंदर नंबर आपके अंदर नंबर की समझ में आ जाए क्योंकि हम सब एक जैसे ही तो है उद्रत ने हम में कोई भेदभाव नहीं किया है हम सब एक दम एक जैसे हैं तो वी आर fundamentally similar हम में कोई भेदभाव नहीं है तो एक स्पीसिस के जितने भी similarities ही नहीं होंगी पिर स्पीसिस की definition हमने बाइलोजिकल concept of species में भी देखी कि एक स्पीसिस के और गैनिजम जो है आपस में breed कर सकते हैं और परटाइल बच्चे पैदा कर सकते हैं तब ही वह सेम स्पीसिस के कहलाएंगे अब स्पीसिस ते एक ही स्पीसिस है सेपियन बाकी हमारे साथ की सारी स्पीसिस एक्स्टिंक्ट हो चुकी है हम एकलोथी स्पीसिस बचे हैं यहाँ पर बाकी कोई नहीं है लेकिन कई ऐसी आपकी जीनस हैं जिन में स्पीसिस होती हैं जैसे तो सॉलनम में ट्वरोसम भी आएगा यानि आलू भी आएगा बने जीना यानि आपका लेपर्ड भी आएगा तो पैंठेरा में बहुत सारे और्गैनिजम से बहुत सारी स्पीसिस हैं तो इन्हें कहा जाता है पॉलिटिपिक स्पीसिस राइट फिर एक वार बड़ी केटेगरी आती है तो डेफिनेशन कैसे लिखोगी कई सारी एक जैसी स्पीसिस ने मिलकर जीनस बनाया तो जीनस क्या है अग्रूप आफ सिमिलर स्प किस सबस्6 को ही तो जीनस बुलेंगे जो कि सिमिलर है're gonna explain तो आगी जीजें आपकी ब्रोग्रेस करती है नाघर आपकी जूह अरप देखें तो अगर आप कि प्लांट को सेम में रखना चाहते हैं, तो आपको उनके vegetative character, यानि उनकी root stem leaf, as well as reproductive character, यानि flower को देखना होगा, flower और vegetative character, दोनों में similarity होगी, एक जैसे होगे, तभी उनको same family में रखा जाएगा, important बात है, order अगर आप देखें, तो यहां तक similarities काफी कम हो जाती है, अगर आप देखें, तो species में तो fundamentally similar organism है आप और में same species के हैं, sapien species के, तो आप में और मुझे में बहुत similarity है, आप में और मुझे में खूब similarity है, लेकिन kingdom के अगर आप बात करें, highest category kingdom के अगर आप बात करें, तो animal kingdom में तो करोणों अलग-अलग type के क्या है, लाखों अलग-अलग type के animals है ना, तो animals तो बहुत different type के है हमारे अंदर तो differences बहुत सारे है for example लक्स की एड में कैट्रिना कैफ जो sponge रगड रगड के नहा रही होती है अपनी बॉडी को वो जो sponge है ये भी animal है और कैट्रिना कैफ खुद भी एक animal है तो क्या दोनों में similarity है बिल्कुल नहीं है एक तरफ आपका sponge है फुसफुसा सा बरतन धोने के काम आता है बॉडी रगडने के काम आता है और दोसी तरफ खुद हम लोग इतने complex तो जाहिर से बात है मेरे दोस्त यहां पर kingdom में अलग-अलग टाइप के organisms मिलेंगे variations बढ़ती जाएंगी differences बढ़ते जाएंगे और species में fundamental similarities वाले organism है एकदम आपकी similarities जादा होंगी तो जब आप species से kingdom की तरफ जाते हो तो क्या differences बढ़ते जाएंगे यह आप कह सकते हो क्या similarities कम होती जाएंगी यह एकदम सही बात है तो order पर जब आप आते हो एकदम बीच में पीसिज जीनस फैमिली तीन केटेगरी सेड क्लास फाइलम किंग्डम तीन केटेगरी सेड बीच में जब आप आते हो तो differences भी आपके अच्छे खासे भढ़ चुके होते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत similarities देखने को नहीं मिलेंगी यहाँ पर आप एग्रिगेट ऑफ करेक्टर देखते हो कि अगर आप में 100 करेक्टर हैं आप देखते हो 50 किसके साथ मैच कर रहे हैं बहुत जादा similarity की उमीद यहाँ पर नहीं रख सकते हो order में class में फाइलम में kingdom में फिर आप देखते हो मोटा मोटा कौन similar है कुछ characters अगर similar हैं तो उसे same order में place कर दिया जाता है तो यहाँ पर ultimately you think of aggregate यानि average of characters कि 100 में से 60 भी मैच कर गए तो यार रख दो same इतनी similarities भी बहुत हैं इस level पर तो aggregate of characters आप देखना start करते हो और धीरे धीरे आप kingdom की तरफ बढ़ जाते हो तो total आपकी 7 compulsory categories हैं obligate categories को एक बार पढ़ लिया जाए मैंने आपको बताया species में similarities maximum kingdom में similarities minimum तो जब आप species से kingdom की तरफ जाएंगे तो क्या आपके number of common characters decrease होते जाएंगे चा number of similarities कम होती जाएंगी येस और जब आप kingdom से species की तरफ आएंगे arrow नीचे की साइड है तो क्या number of similarities भरती जाएंगी kingdom से species की तरफ आओगे तो similarity maximum हो जाएंगी न तो आपके increase होते जाएंगे similar characters एकदम सही बात है अब NCRT में क्या कहा गया है आराम से देखे जो आपका solenum है ये जीनस जो है ये पॉलिटिपिक था मैंने आपको बताया इसमें आपका solenum tuberosum यानी आलू भी होता है solenum melonuna यानी बेंगन भी होता है solenum nigram यानी मकॉई भी होती है solenum lycopersicum यानी आपका टमाटर भी होता है तो ये सारे के सारे species कौन से जीनस में पाए जा रहे हैं, solenum में पाए जा रहे हैं, फिर ये जो solenum है, दोस्ती कर लेगा petunia और दतूरा से, SPD, power ranger, SPD की टीम मना लेगा, SPD, solenum, petunia, dhatूरा, ये तीनों मिलकर के same family के member हो जाते हैं, जिनको क्या कहा जाता है, solenasi, solenum, solenasi, सी merger से बन जाएगा, यानि दो families है, solenasi, convolvacy, family के end में plant में हमेशा AC आएगा, अगर में बड़ी लगती है, इसको AC की जरूरत है, solenasi, convolvacy, malvacy, poacy, esteracy, febacy, leguminacy, ये सारी families आपके syllabus में है, तब के end में AC आता है, तो तुक्के की बात नहीं है, कभी भी end में AC मिल जाए नाम क तो समझ जाएगा, family की बात हो रही है, तो solenasi और convolvacy, ये PCS का exam देने चले जाएंगे, P मतलब polymonials, इसमें solenasi और convolvacy पाए जाते हैं, फिर ponemolials, roseals, sapindales, ales आता है किसके end में, order के end में, तो polymonials और roseals मिलकर बना लेंगे, dicot, जिन में दो cortyliden होते हैं, seed में, जैसे मटर को तोड़ोगे, तो दो दाने अलग-अलग तूट जाएंगे, चने को तोड़ोगे, दो दाने अलग-अलग तूट जाएंगे, राजमा को तोड़ोगे, दो दाने अलग-अलग तूट जाएंगे, तो ये जो सारे के सारे है, मटर है, बीन है, है न, जना है, ये सारे के सार प्रक और मिलके डाइकॉट बना लेता है ठीक है और डाइकॉट और मोनोकॉट मिलकर एंजियो स्पर्म बना लेते हैं फ्लावरिंग प्लांट और फ्लावरिंग प्लांट आगे चलके पूरी प्लांट किंग्डम बना लेता है इसमें अलग-अलग टाइप के प्लांट आ जा प्लावरिंग प्लांट है आप आगे पढ़ेंगे तो याद हो जाएगा और जिम्नोस्पम ने मिल करके आपका अगली केटेग्री बनाई प्लांट बना लिए बीच में कई सारी केटेग्री मिसिंग भी है यह फ्लो चार्ट है एंसी आर्ट की बाते याद करने के लिए सिमिलर केस एनिमल में देखते हैं अब एनिमल में पैंथेरा नाम का जीनस है पैंथेरा टिग्रिस पार्डस और लियो यह तिनों आपके यहां पर पाए जाते हैं पैंथेरा टिग्रिस टिग्रिस टाइगर की स्पेलिंग आ रही है पार्डस पार्ड लियो पर्ड का साउंड आप रहा है लिए लायन का संड आ रहा है हुआ आपके किस में पाए जाएंगे फैन्ते दे आम are पिर आपका पैंथेरा जो VegetWA वह बिली से रिलेटिड है तो इन दोनों का जो जो जीनस है पैंथेरा और फैलिस यह मिलकर के family बना लेगा फैलिडी यानि बिली और शेर जो है same family के है यह बहुत connected है इसलिए कई शेरों को big cat भी कहा जाता है अगर आपने सुना हो तो panthers वगरा को और कुटा और बिली जो है यानि Kennedy और फैलिडी जो है Kennedy मतलब c4 cat में confused मत होईगा यह dog की family है और फैलिडी cat की family है यहीं पर आ गई थी ना फैलिस तो फैलिडी cat Kennedy dog यह मिलकर के Carnivora बना लेते हैं Carnivores होते हैं usually है ना और आपका primata हमारा order मिलकर के बना लेता है mammalia हम mammals है ना क्योंकि हमारे memory glands activated होते हैं in case of females right then mammalia amphibia reptilia आपके aves है ना आपकी मचलिया यह मिलकर के बना लेती हैं और कोड़ेटा और बाकी सारे animal के फाइलम मिलकर के animal kingdom बना लेंगे जैसे कि आपका पॉरी फैरा यह आपका solenum tuberosum, melongina और nigram यह मिलकर के solenum genus बनाता है, spd मिलकर आपका solenasi बनाता है, solenasi carmolvesi मिलके polymonials बनाता है, polymonials और rozels मिलके dicot बनाते हैं यह और primata मिलकर के mammalia class बना लेते हैं, this is something you need to understand, सिर्फ 3-4 level तक family तक आप याद कर सकते हो, उससे आगे याद ना भी करो तो चलेगा, अब मेरे दोस्त, यह जो आपकी classification है, single step process तो है नहीं, बहुत सारे processes हैं, पहले किसी चीज की kingdom आप decide करोगे, फिर phylum, फिर class, फिर order, फिर family, फिर genus, फिर species, तो ultimately it's a multi-step process, and यह जो आपकी categories है न, आपने किसी चीज को phylum में रख दिया, किसी organism को किसी phylum में रख दिया, तो सिर्फ morphology के basis पे नहीं रखा है, they are not morphological aggregates, ऐसा नहीं है, सिर्फ morphology देखकर के, सिर्फ शकल देखकर के कई organisms को same category में place कर दिया, नहीं, they are not morph morphological aggregate, सिर्फ morphology के basis पे शकल देखकर के इन्हें aggregate नहीं किया गया, इखटा नहीं किया गया, यहां पर और characters भी देखे गए है, जैसे modern taxonomy के pillars क्या-क्या थे, anatomy, morphology, cell को देखा था, developmental process को देखा था, ecological organization को देखा था, आपका systematic में evolutionary relationship, यानि phylogenetic relationships को देखा था, तो बहुत सारे character है न, सिर्फ morphology देखकर के आपने यहां एक category में organisms को place नहीं किया है, they are distinct biological entities, यह जो categories है, they are distinct biological entities, इनके अंदर biological organisms है, यह categories जो है, बहुत प्यार से बनाई हुई है, सो समझ के बनाई हुई है, सिर्फ morphology देखकर के, इसी भी organism को किसी category में place नहीं किया जाता, और characters भी देखे जाते हैं, तो यहां पर आपको अब चार दिया हुआ है, चार चीजे हैं, दो animals, दो plants जिनको आपको याद करना होता है, इनकी पूरी hierarchy को आपको याद करना होता है, तो सबसे पहले अगर आप man का यानि human का याद कर गए, तो house fly का आपको साथ साथ याद हो जाएगा, एक च homo से hominity, family के बाद order क्या है हमारा primata, हम लोग primate है, menstrual cycle चलती है हमारे अंदर, primate है हम लोग, एकदम सही बात है, class mammalia, memory glands हमारे अंदर होते हैं, बिल्कुल होते है, then उसके बाद phylum chordata, notochord हमारे अंदर होती है, बिल्कुल, और kingdom क्या हो जाएगी, animalia, हम लोग animal हैं ही, सेम आपको लिखना है किसके लिए, आपका house fly के लिए, house fly यानि मस्का domestica, तो आपका मस्का domestica, genus क्या हो जाएगा, मस्का species domestica, घर में पाई जाती है ना, domestic है, तो मस्का, homo से hominity है family, तो मस्का से क्या हो गई, मस्की हो गई, हो गई, सर, order आपको सिर्फ याद करना पड़ेगा, diptera है इसका, हमारा प्राइमेटा इसका diptera, अब अगर भाया, ये मक्खी इंसेक्ट है, तो class इंसेक्टा, और इंसेक्ट तो आर्थ्रोपोर्स होते हैं, तो आपका फाइलम आर्थ्रोपोर्डा, और मक्खी एक animal है, ये हमें पता है, तो kingdom animalia, यानि सिर्फ हमको order diptera याद करना पड़ा, और कुछ भी याद नहीं करना पड़ा, बाकि सारी चीज़े हमने relatively निकाल ली, ये ना, family अगर homo से hominity बन रही है, तो मस्का से मस्केटी बन जाएगी, बाकि सारी चीज़े आपको पता ही है, कि मक्खी एक animal है, आर्थ् करते हैं, plant की, तो plant में अगर आप mango को याद कर लें, तो wheat आपको याद हो जाएगा, mango के लिए trick है, pad semi, मुहमद शमी जो है, इन्होंने pad पहन लिया है, betting करने के लिए, अब bowling नहीं, betting करेंगे हमारे शमी भया, तो pad semi का मतलब क्या है, P का मतलब है kingdom plantे, तो kingdom plantे का member है, आपका mango सबको पता है mango plant है, A का मतलब है angiospum flowering plant है, flower और fruit, फल और फूल, सिर्फ angiospum में ही देखने को मिलते हैं, तो जाएट सी बात है angiospum ही होगा, क्योंकि उसका fruit हम खाते हैं, T का मतलब class है dicot, जो mango है, इसमें 2 cotyledon पाए जाते हैं, गुठली से confused मत होई, उसको खोल के देख यहाँ पर क्या आ गया, sapindales आ गया, A का मतलब anacardiacy, AC लग गया है end में, AC की तेसी हो जाएगी, अगर यह भूल गये तो, AC लग गया है end में, anacardiacy, और MI का मतलब क्या है, Mumbai Indians नहीं, mangyfera indica, यानि यह तो इसका नाम ही हो गया ना भया, genus species हो गई, mangyfera indica, यानि अगर आप दे अब याद हो गया, ऐसे माई का मतलब है sapindales, anacardiacy, mangyfera और indica, अब यहाँ पर क्या करना है, wheat में, wheat में आपका dicot की जगा बस monocot करना है, और आपका order और family में wheat खाते हैं, बहुत commonly हम, तो पोहा भी हम commonly खाते हैं, तो पोहा पोहा वर्ड लगा देना है, यानि order हो जाएगा आपका पोहेल्स और आपकी family हो जाएगी, पोईसी है न, पीछे का तो पता ही हमको एल्स और असी आता है, तो आपका plant तो है ही, angiospum तो है ही, dicot की जगा, monocot हो गया, पोहा वर्ड लग गया, पोहा वर्ड लग गया, पोहा वर्ड लग गया, ट्रिटिकम, एस्टिमम, यह highly highlighted with their answers, जो कि आप एक बार review करेगा खुद से, यह आपका homework है, because आपकी सारी की सारी बातें, मैंने text के अंदर भी highlight कर दी है, these are annotations, यह सारी की सारी चीज़े annotated है, अगर मैं यहाँ पर यह हरे हरे mark कर रहा हूं, color, yellow का मतलब है important point और हरे का मतलब है pyq, यानि यह पहले ही करें, always make sure कि हरे points पे और yellow points पे आपका specific ध्यान हो, बहुत scientifically बनाए गए notes है, हावाबाजी नहीं है, time pass नहीं है, बहुत अच्छे तरीके से बनाए गए है, जिससे आप important words पे jump कर सकें, इसलिए उन words को पहले ही highlight कर दिया गया है, जैसे अगर आप इस table में देखें, तो आपक चुका है, तो जाहिर सी बात है, आपके यहां से question बनेंगे, तो you can jump on these things when you are revising, to save your time, to fasten your revision speed, it is very important for all of us to make some hacks, तो मैंने यह hack तयार किया है एक तरीके से, जो कि आपको बहुत help करेगा, और आपके revision को super fast बना रहा होगा, आप बाकी लोगों से, बाकी बच्चों से, बलग इस पे अपने notes को revise कर पा रहे होंगे, और same approach, botany, मैं DZ में मैंने use किया है, अगर आप देखेंगे, तो बहुत important words मैंने highlight कर रखे है, और अलग-अलग color से highlight कर रखे, PYQ को अलग, exemplar को अलग, और आपका, जो critical points है, जिनसे आगे question बन सकते है, उनको अलग, तो आपका important points पे उनको इस बात का idea होगा, अगर आप भी पढ़ते हैं, तो एक बार Amazon पे, अगर आप इस चीज़ को notice कर पाए, आज एक बार देखेगा, अगर आपके पास mad easy है, तो अगर आप notice कर पाए, तो इस चीज़ का review एक बार जरूर, आप PW story आप Amazon पे दीजेगा, जिसे कि बाकी को हमको wrap up कर देना है, kingdom monitor, kingdom protestor, kingdom fungi वहीं पर खतम हो जाएगी, virus, viroid, prion और lichen की discussion वहीं पर खतम हो जाएगी, mycorrhiza की discussion वहीं पर खतम हो जाएगी, आपको फिर अगले chapter पर बढ़ना होगा, that is kingdom plant, and then हम morphology पे, anatomy पे, photosynthesis पे, respiration पे, and plant growth development पे भढ़ रहे होंगे, और बहुत तग में जरूर रखेगा, अगर सारी की सारी चीज़े समझ में आई, तो वीपू सर ओपी जरूर लिखेगा, मैं मिलता हूँ आपसे अगले session में, with a super power packed, robust division session of biological classification, तब तक के लिए अपना खयाल रखे, पढ़ाई करते रहे, माज मस्ती करते रहे, सीखते रहे, जैहिंद, बहु छो जा याज करते रहे, रहे माज मोई था बहुता हुश्त उर को ऑ्रेगा, मैं में आपसे अगले सकांपसे जरूर आई, सहीं उतका रहे, रहे रहे, रहे रहे, चुशका रहे, जिएूए turkey, सीखते रहे शब पाधसे एस, एसे जテो तका की सारा हुंबार, proportion Какा हज ज